हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Maa papa rasoi में। आज मैं बना रही हूँ मार्केट से लाया हुआ गिट्स पैकेट के जो गुलाब जामुन बनता है ना, वही वाला। हमेशा मैं घर के ही चीज़ों से बना के तैयार करती हूँ, तो आज मैं सोची ना क्या मैं मार्केट से ला के इंस्टेंट बना सकती हूँ। तो मैं ट्राई की, बहुत ही अच्छा बना था, लेकिन मेरे से थोड़ा उतना अच्छा भी नहीं बना था, थोड़े कुछ कुछ ना फट भी गए थे। तो इसको सबसे पहले निकाल ली हूँ मैं कट करके, और ये 200 ग्राम का रहता है। और इसको ना कट कर मतलब पैकेट से निकाल लिया, और इसमें जो भी गुठलियाँ रहती हैं ना उसको चम्मच की सहायता से ना इस तरह से तोड़ लेंगे, ताकि हम इसमें दूध डालेंगे, दूध या पानी कुछ भी डालेंगे तो इसमें लम्स ना पड़े, गुठलियाँ ना रहे, इसीलिए इसको इस तरह से मिक्स करके तोड़ लेना है। उसके बाद इसमें दूध डाल दे रही हूँ मैं। दूध मेरे यहाँ बाबू के लिए पीने के लिए आता है, वही में से दूध एक कप ले रही हूँ, जिसमें हम चाय पीते हैं ना, छोटी वाली जो कप आते हैं ना, वही कप से एक कप दूध ली हूँ। उसको थोड़ा थोड़ा डालेंगे और चम्मच की सहायता से इसको अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। इस तरह से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो इसको हाथ से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं चम्मच से कर रही हूँ। इस तरह से करके देखिए, थोड़ा थोड़ा दूध डाल के फिर थोड़ा सा बाद में और एक दो चम्मच दूध ले ली थी, थोड़ा सा कम पड़ रहा था एक कप में, तो और डाल के ना इसको अच्छे से इस तरह से कंटिन्यू मिक्स कर लेना है। हाथ मैं इसलिए नहीं लगा रही हूँ, हाथ लगाने से थोड़ा सा क्या है ना सख्त हो जाता है। आप कोशिश कीजिएगा चम्मच से ही मिक्स करने के लिए, लेकिन हाथ इतना गीला कीजिएगा। उसके बाद इसको गूँथिएगा मत, इसको ना मतलब कि अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। नीचे बिल्कुल इसमें मतलब कि सूखा नहीं होना चाहिए। उसके बाद इसको ढक के ना पंद्रह मिनट लगभग साइड पे रख दीजिएगा, तब कि ये सेट हो जाए अच्छे से। उसके बाद मैं चाशनी की तैयारी कर रही थी, तो इधर से निकाल ली मैं पैन, और चाशनी की थोड़ी सी चौड़ी वाली ही बर्तन लीजिएगा। इसमें ना चालीस से पैंतालीस आराम से बन जाता है। आप अपने छोटे बड़े साइज अपने हिसाब से करेंगे तो, अगर छोटे करेंगे तो पैंतालीस तो ईजिली बन जाएगा, और मीडियम करेंगे तो चालीस तो बन ही जाएँगे। पैन को रख दी थी और इधर से मैं शक्कर निकाल रही हूँ। और ये देखिए ढाई सौ ग्राम का ये शक्कर का पैक मतलब कि कप है, तो उसी में से एक कप शक्कर ली हूँ। उसके बाद ना इसको मतलब कि साइड में कर देते हैं, और इसी कप से एक कप पानी डालेंगे। पानी उसी जितना आप अगर कटोरी भी ले रहे हैं तो एक कटोरी शक्कर ले रहे हैं तो एक कटोरी पानी डालिएगा, अगर आपके पास कप नहीं हो तो। उसके बाद इसको चला देंगे, फ्लेम को हाई कर दी हूँ थोड़ी देर के लिए, जब तक शक्कर मेल्ट नहीं होता थोड़ी देर चला लेंगे। इस तरह से देखिए इसमें जब उबाल आएगा ना, पूरा शक्कर देखिए अच्छे से मेल्ट हो गया। तो इधर से मैं दो से चार इलायची दाना निकाल ले रही हूँ। इलायची जो हरी वाली होती है ना, वही वाली है। इसको आप कूट के भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास पाउडर है तो पाउडर भी डाल सकते हैं। इसको मैं मतलब कि रफली चीरा लगा के डाल दे रही हूँ और इसको अच्छे से पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे। मतलब कि ज़्यादा नहीं पकाना, एकदम गाढ़ा नहीं करना है। अगर आप गाढ़ा चाशनी बनाएँगे तो अंदर तक नहीं जाएगा। उसके बाद एकदम मतलब ढक्कन लगा के ना इसको फ्लेम को ऑफ करके रख देंगे साइड में। अब जाते हैं हम मतलब कि जो जो हम बेटर को तैयार किया है ना उसको देखने के लिए। तो ये देखिए बहुत मतलब कि जितना गीला था ना ये काफ़ी ज़्यादा जितना दूध डाल देते ना उसको सोख लिया है। तो इसको हाथ से थोड़ा सा घी लगा के इस तरह से हल्के हाथों से मलेंगे, एकदम रफली मलेंगे मतलब कि एकदम कड़े हाथ से नहीं मलेंगे। इस तरह मल के ना हाथ में छोटी छोटी लोई लेंगे, हाथ में घी लगा लेंगे और इस तरह से बॉल बना के तैयार कर लेंगे। आप इसको 10-15 मिनट रख देंगे ना मतलब कि दूध या पानी मिला के तो ये अपने आप एकदम सॉफ्ट हो जाता है और बहुत अच्छे से बन जाता है। सभी को इस तरह से बना के तैयार कर लेंगे। देखिए इसमें बिल्कुल भी दरार नहीं है, आपको जूम करके भी दिखा दे रही हूँ। ये देखिए पूरा बन गया, इतना सारा पूरा थाली भर के मैं गिने नहीं हूँ कितना बना है। उसके बाद तेल रख दी थी इंडक्शन में। इसमें हम हल्का तेल को एकदम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, छोटा सा टुकड़ा पहले डाल के देखेंगे और सभी मतलब कि जितना आएगा उतना डाल दे रही हूँ। मैं चौड़े वाले बर्तन में इसलिए फ्राई कर रही हूँ क्योंकि चौड़े वाले में करो ना तो मतलब कि मतलब कि ज़्यादा एक बार में हो जाता है तो हिल नहीं रहा था तो मैं चम्मच की सहायता से इसको उलट पलट करके ना इसको एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। हल्का हल्का इसमें काला आ जाए, कालापन आ जाएगा ना उतना तक फ्राई करना है। आप सभी को पता ही होगा गुलाब जामुन का प्रोसेस, तो मैं फिर भी बता दे रही हूँ। इस तरह से करके ना फ्राई कर लेंगे, एकदम हाई फ्लेम पे नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे ही करना है। सभी को इस तरह से फ्राई करके निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से मैं दो बैच में फ्राई करके निकाल ली। उसके बाद इसको थाली में ठंडा नहीं हुआ है, मतलब कि हल्का सा गर्म है और चाशनी भी मेरा एकदम ठंडा नहीं हुआ है, मतलब कि हाथ लगा सके इतना गर्म है। तो उसी में मैं सभी मतलब कि जो गुलाब जामुन हम फ्राई करके रखे थे ना उसको डाल देंगे। उसके बाद इसको अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको ढक्कन लगा के ना मतलब कि आधा से एक घंटा रख देंगे साइड में, ताकि अच्छे से चाशनी को सोख ले। देखिए ये देखिए आधा से एक घंटा के बाद देखिए चाशनी अच्छे से सोख लिया है। तो मैं सुंदर सुंदर वाली जो पीस बनी है ना उसी को निकाल के दिखा रही हूँ। बस चाशनी जितना बनाई थी ना एकदम सभी सभी में अच्छे से हो गया था। तो ये देखिए बन के तैयार हो गया है गुलाब जामुन, एकदम टेस्टी मार्केट वाली। और वैसे भी गिट्स के अच्छे ही बनते हैं। तो ये देखिए इसको मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ, अंदर कितना जोशी है एकदम, मतलब अंदर तक चाशनी एकदम अंदर तक अच्छे से गया है और बहुत ही टेस्टी बना है। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। अभी सबसे पहले बाबू ही आ गया तो उसको पता चल गया था कि मीठा बना है खाने के लिए, तो उसको मैं खिला दे रही हूँ, कितना खुश हो रहा है देखिए। और एक आधा हिस्सा मैं खा गई। ये रहा आज मेरा गुलाब जामुन का।